इंडियन आर्मी का 60 पेरा फिल अस्पताल टर्की के लिए बना वर्दान कोरियाई वार में भी दो लाख लोगों की बचाई थी जन टर्की और सीरिया में आए भूकम्ट ने बाहरी तबाई मचाई हुई है अब तक भूकम्ट से मरने वालों की संक्या 28,000 के पार हो चुकी है दोरों देशों की मदद के लिए दुनिया के कई देश आगे आए हैं इसी कड़ी में भारत भी शामिल है भारत ने हर समय आपता से प्रभावित होने वाले किसी भी देश में संक्यट में युद्ध में सबसे पहले मदद पहुचाई है भारत में जरूरी सामान के साथ राहत बचाव की टीम टर्की और सीरिया में भेजी है भारती सेना का साथ पैराफिल अस्पिताल की यूरिट ने टर्की और सीजा के भूकम से बचे लोगों की इस्तो आर्थ सेवा के लिए दुनिया बर से सराहना प्राप्त की है भारत की या मेडिकल यूनिट निरंतर दोनों देशों में फसे लोगों को लगातार मदद पहुचा रही है भारती सेना की साथ पैराफिल हॉस्पितल की यूनिट पहली बार सुर्ख्यों में नहीं है कोरिया युद्ध के दोरान भारत में संयुत राज सुरक्षा परिशत के प्रस्तावों का समर्थन किया था इसके तहत भारती सेना की एक मेडिकल यूनिट शाट पैराफिल्ड अस्पताल की तैनाती की गई थी जिसकी कमार लेटिनेंट करनल एजी रंगराज ने संबाली थी